अगर मैं आपसे कहूं कि बर्प से आग जलाई जा सकती है तो क्या आपको विश्वास होगा जी हाँ और मैं आपको इस वीडियो में इसे पूरी डिटेल में समझाओंगा भी और साथ ही बहुत सारे इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स भी बताऊंगा जिसे सुनकर आप लोग बि क्या आपको पता है एक बिल्ली की किड्नी इतनी एफिसियंट होती है कि वो समुद्र का पानी पीकर भी जिन्दा रह सकती है क्या आपको पता है आपका नूज लगबग पचास हजार तरह की इसमेल को पहचान सकता है फैक्ट नंबर थर्टीन क्या आपको पता है आर्थ पे लगबग साड़े 6,000 भासाएं बोली जाती है जिन्में से 2,000 भासाएं तो केवल अफरीका में ही बोली जाती है फैक्ट नंबर 12 इस दुनिया में सबसे लंबी जेली फिस 160 फीट की थी जो की लगबग आदे फुट वॉल ग्राउंड से भी जादा होता है सोचो फैक्ट नंबर 11 आपने मुना लिशा की पिंटिंग के बारे में तो सुना ही होगा जिसे लियोनाडो दा विंची ने 1503 में बनाया था क्या आपको पता है कि उसमें आइब्रोज नहीं थी और इसका रीजन आज तक कॉंट्रोवर्सियल है फैक्ट नंबर 10 कि आपको पता है एक डिस्कवरी में ये पता चला है कि चाइना में की जाने वाली पॉल्यूशन के कारण केलिफॉर्निया में स्नौफ वाल होती है और वहां की एकनॉमी को बिगाड़ देती है जमकी चाइना और केलिफॉर्निया के बीच दस हजार किलोमीटर का फासला है ये तो वही वाली बात हो गई न कि करे कोई और भरे कोई फैक्ट नंबर 9 कि आपको पता है यूरेनस इतना बड़ा है कि उसमें 63 अर्थ समा सकती है फैक्ट नंबर 8 इस दुनिया में सबसे बड़ा टोमेटो 3.51 किलो ग्राम का था और सबसे बड़ा टोमेटो का पेड़ 19.8 मीटर का था जिसमें 32,000 टोमेटो हुए थे जो की 522 किलो के थे सोचो फैक्ट नंबर 7 कि आपको पता है सबसे पहला कडल फोटोग्राफ थोमस सटन के द्वारा 1961 में लिया गया था फैक्ट नंबर 6 कि आपको पता है आईस से भी आग जलाई जा सकती है इसके लिए पहले आपको आईस का बिलकुल साफ किलियर टुकडा लेना होगा और इसे डिस्क का सेप में बना कर इसके एजेस को सार्प करना होगा इसके बाद आप इसे मैगनिफाइंग गलास के तरह यूज करके आग जला सकते हैं फैक्ट नंबर 5 न्यू जी लेंड जिसे हम लोग एक आईलेंड मानते हैं वो कडोरो साल पहले एक पूरा कॉंटिनेंट हुआ करता था जिसका नाम जी लेंडिया था जिसका 94% लेंड अभी पानी के अंदर जा चुका है फैक्ट नंबर 4 क्या आप लोग जानते हैं आईबरोस की बीच में जो खाली जगा होती है जहां लड़किया बिंदी लगाती है उसका नाम नैसन है फैक्ट नंबर 3 क्या आपको पता है जिमबावे के फर्स्ट प्रेसिडेंट का नाम बनाना था फैक्ट नंबर 2 क्या आपने कभी लिजार्ड को साउंड करते हुए सुना है नहीं न क्योंकि लिजार्ड की सिर्फ एक ही प्रजाती है जो साउंड निकाल सकती है जिसका नाम गेको है तो आज के लिए बस इतना ही आसा करता हूँ आपको विडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना और जो नए है चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और नौटिफिकेशन बेल भी ओन कर लेना क्योंकि ऐसी ही इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स आपको इस चैनल पर हमेशा मिलती रहेंगे तो मिलते आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में जैहिन बंदे मातरम